Hello students, welcome to Get Set Learn Academy once again. तो इस वीडियो में हम लोग क्लास टेन से रिलेटेड chemistry का जो फर्स्ट चैप्टर है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशंस, उससे रिलेटेड सारे वेरी शॉर्ट, जैसा कि आप लोग को थंबनेल में भी दिख गया होगा, जितना भी very short answer type questions होगा, पॉसिबल जितना भी होगा एक चैप्टर से, वो सबको हम इसमें प्रैक्टिस कर लेंगे। तो इस वीडियो में हम लोग पूरा का पूरा वेरी शॉर्ट देखेंगे। आगे के वीडियो में हम लोग शॉर्ट टाइप, लॉन्ग टाइप और जो आता है ना कभी-कभी एक, ये जो एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो जाता है एक्स टाइप क्वेश्चन, एक्स और वाई के साथ रिएक्शन हुआ तो इसमें एक्स क्या है वाई क्या है, ये सब चीज़ बताने वाला वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो उसको तो बनाना है ही, तो ये रहेगा। तो सारा का सारा वीडियोज़ एक सीरीज़ के टर्म में आएगा, ठीक है। तो जो ये जो वीडियो होगा ये सिर्फ very short answer type questions होगा, ठीक है। इसमें हम हर एक पॉसिबल क्वेश्चंस को डिस्कस भी करेंगे, आंसर भी देखेंगे और उससे रिलेटेड अगर कुछ इक्वेशंस लिखना पड़े तो वो भी हम लिख के आपको समझा देंगे। तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप अच्छे से शुरुआत शुरू से लेकर अंत तक देखिए वीडियो को और देखिए कि आप लोग का क्वेश्चंस बनाने का तरीका चेंज हो जाएगा। आप लोग को, आप लोग बोलते हो ना कि क्वेश्चंस कैसा एग्जाम में आ जाता है पता ही नहीं चलता, तो जितना भी पॉसिबल क्वेश्चंस बन सकता था वो सब हम इसमें डाल दिए, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहला क्वेश्चन से। ये चैप्टर कौन सा है? Chemical reaction and equation, chapter one है, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर वन क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर वन है, why is respiration considered an exothermic process. अब एक्सोथर्मिक प्रोसेस आप लोग को पता होना चाहिए, ठीक है। हम सिर्फ क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करा रहे हैं, ना कि थ्योरम और ना कि थ्योरी पढ़ा रहे हैं, तो बीच बीच में कुछ कुछ आएगा तो वो हम डिस्कस कर ही देंगे, ठीक है। तो question number one, why is respiration considered an exothermic process, यानी कि रेस्पिरेशन को एक्सोथर्मिक प्रोसेस में क्यों कंसीडर किया गया। तो इसका सीधा सा आंसर यहाँ पर हम लिख दिए, an exothermic reaction is a reaction in which the energy is liberated. मतलब एक्सोथर्मिक रिएक्शन एक ऐसा रिएक्शन होता है जिसमें एनर्जी क्या होता है, लिबरेट होता है। एनर्जी क्या होता है, निकलता है। एनर्जी क्या होता है, निकलता है। In the process of respiration, respiration के बारे में कहा जा रहा है, है ना, रेस्पिरेशन जो हम लोग सांस लेते हैं छोड़ते हैं ये वो, process of respiration energy is released, energy release होता है तभी तो हम लोग कुछ भी काम कर पाते हैं। सांस लेते हैं उसके थ्रू एनर्जी का क्रिएशन होता है, एनर्जी हमारे बॉडी में हम लोग को काम करने का कैपेसिटी देता है। तो energy is released and thus considered as an exothermic reaction. अब उससे एनर्जी निकल रहा है तो जिस चीज़ से एनर्जी निकलेगा वो क्या हो जाएगा, हमारा एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो जाएगा, है ना, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। और जिस रिएक्शंस को करने में हमको एनर्जी देना पड़ जाता है वो हो जाता है एंडोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है। ये तो आप लोग को पता ही होगा।
हो गया question number one clear. Question number two, on what basis is a chemical equation balanced? किस बेसिस पर केमिकल इक्वेशंस को बैलेंस्ड किया जाता है, यानी कि बैलेंस करने का जो सबसे बेसिक रूल है वो क्या है? तो ये तो पता ही है आपको, आप लोग इतना क्वेश्चंस बनाते आए हो। जैसे देखो, आ, हाँ जैसे देखो, अच्छा आ, ऐसा करते हैं ना, इसमें एक इक्वेशंस भी हम लिख देते हैं। देखिए यहाँ पर आपके लिए एक समझ समझने का भी हो जाएगा कि चलो ठीक है आपको इक्वेशन भी मिल गया। जैसे अगर एक्सोथर्मिक रिएक्शन, ये रेस्पिरेशन का बात कर रहे हैं, तो इसमें क्या हो सकता है भाई, एक रिएक्शन हमारा जो रेस्पिरेशन के रिलेटेड होगा C six H twelve O six, ठीक है, ये हो गया हमारा ग्लूकोज और फिर ऑक्सीजन और फिर हम लोग को मिल जाता है सी ओ टू और प्लस एच टू ओ, ठीक है, ये सब बॉडी के अंदर होता है। ये क्या हो गया हमारा ग्लूकोज हो गया, ठीक है, ये हो गया हमारा ऑक्सीजन, ये हो गया कार्बन डाइऑक्साइड जो पता ही है आपको, कार्बन डाइऑक्साइड, और ये हो गया वाटर। तो इतना सारा चीज़ हमारे बॉडी के अंदर होता है, ठीक है ना, जो कि एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, तो इससे एनर्जी भी मिलता है, यानी कि यहाँ पर एनर्जी भी हम लोग यूज करेंगे, ठीक है। तो ऐसा ही अगर इक्वेशंस का जरूरत पड़ेगा तो हम बीच-बीच में लिख भी देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चंस क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चंस को देख लेते हैं। On what basis is a chemical equation balanced, कौन सा बेसिस पर केमिकल इक्वेशंस को बैलेंस किया जाता है, है ना। तो मच्छर भी बहुत है भाई। हाँ, a chemical equation is always balanced by comparing the number of atoms of each element on the reactant side as well as the product side. हम लोग क्या करते हैं, कोई भी इक्वेशन लिखते हैं, जैसे एक इक्वेशन हम यहाँ पर लिखते हैं, जैसे अगर मान लीजिए एक इक्वेशन लिख रहे हैं, सोडियम है और प्लस वाटर है, ठीक है, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड और प्लस हाइड्रोजन, ठीक है। अगर इसको बैलेंस करते हैं, इसमें भी बैलेंस आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ सिक्स ओ टू हो जाएगा यहाँ पर, और सी ओ टू है तो ये सिक्स सी ओ टू हो जाएगा और ये सिक्स एच टू ओ भी हो जाएगा, तो बैलेंस कर लीजिएगा, है ना। एन ए एच टू यानी कि sodium plus water, sodium hydroxide और प्लस हाइड्रोजन गैस। अगर इसको हम लोग बैलेंस करते हैं तो यहाँ पर सोडियम है, यहाँ पर हो जाएगा, फिर यहाँ पर है, यहाँ पर हो जाएगा और फिर यहाँ पर हो जाएगा, बैलेंस भी हो गया, ठीक है। अब इसको समझ लेते हैं। हम लोग क्या करते हैं, जो भी चीज़ इक्वेशंस को बैलेंस करते हैं उसमें क्या देखते हैं हम लोग, रिएक्टेंट साइड में और प्रोडक्ट साइड में नंबर ऑफ एटम्स जो होगा ना वो इक्वल होना चाहिए। वही लिखा हुआ तो chemical equation is always balanced by comparing the number of atoms of each elements on the reactant side as well as the product side. It is based on the law of conservation of mass. इधर का मास और इधर का मास सेम होना है। It means number of atoms on the left hand side should be equal to the right hand side. तो इधर जितना एटम है, जैसे देखिए सोडियम इधर कितना हो गया, दो कर दिए, और इधर सोडियम दो हो गया, ठीक है। हाइड्रोजन यहाँ पर चार है, हाइड्रोजन दो और ये दो चार हो गया, और ऑक्सीजन पूरा दो मिलाकर ऑक्सीजन भी यहाँ पर दो मिलाकर, तो ये कंप्लीट हो गया।
ठीक है, तो आई होप कि आपको ये समझ में आ गया। दो क्वेश्चंस हो गया। चलिए थर्ड नंबर क्वेश्चंस में आते हैं। What happen what happens chemically quick lime is added to water filled in a bucket. अगर क्विक लाइम, जैसे मान लीजिए क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, what happens chemically quick lime is added, quick lime को अगर पानी से भरा हुआ, पानी से भरा हुआ बाल्टी में अगर डाल देते हैं तो क्या होगा, क्या हम लोग को देखने को मिलेगा। देन आंसर हो जाएगा इसका quick lime is chemically calcium oxide. Quick lime क्या होता है, कैल्शियम ऑक्साइड ही होता है, सी ए ओ जिसको बोलते हैं। When it is added to water filled in a bucket, अगर उसको पानी में डाला जाता है, it forms calcium hydroxide और slaked lime, calcium hydroxide C A O H whole two, and reacts vigorously by releasing a large amount of heat, और बहुत ज़्यादा मात्रा में हीट भी रिलीज होता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। आ, और जब एनर्जी रिलीज हो रहा है, जैसा कि हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, अगर एनर्जी रिलीज हो रहा है तो उसको हम लोग कौन सा रिएक्शन बोलेंगे, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। क्लियर हो गया ये क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, why should magnesium ribbon be clear clean before burning in air. ये एनसीईआरटी में भी है क्वेश्चन, ठीक है, एनसीईआरटी में भी आपको मिल जाएगा। बोले तो सारा का सारा क्वेश्चन आपको यहाँ मिल जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला आपको। Why should magnesium ribbon be clean before burning in air, मतलब अगर मैग्नीशियम रिबन को हम लोग जला रहे हैं, ठीक है, तो उसको पहले क्लीन uh, किया जाता है, ऐसा क्यों? तो magnesium ribbon is made up of pure, ठीक है, ठीक तो है ना, हाँ, magnesium ribbon is made up of a pure magnesium metal and it is highly reactive. Magnesium क्या होता है, बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है, highly reactive with oxygen which further leads to the oxidation of magnesium, जो तुरंत रिएक्ट कर जाता है ऑक्सीजन से और अपना ऑक्सीडेशन बना लेता है। When it comes in contact with air on the surface of the magnesium ribbon it forms a layer of oxide, जिसके वजह से क्या होता है, मैग्नीशियम का जो सरफेस होता है, रिबन का सरफेस होता है ना, उस पर एक ऑक्साइड तैयार हो जाता है and act as a protective layer, जो प्रोटेक्टिव लेयर का काम करता है। So it is necessary to clean the magnesium ribbon before burning in air. तो ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि अगर आप मैग्नीशियम रिबन को जला रहे हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसको आ, क्या बोलते हैं, आ, कोई भी किसी भी तरीके से क्लीन करना पड़ेगा, ये बहुत ज़रूरी हो जाता है। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, छोटा सा क्वेश्चन लग रहा है। A chemical equations can be balanced easily by altering the formula of reactant or product. Is it true or false? ये तो पक्का फॉल्स हो गया भाई, ये तो पॉसिबल ही नहीं है ना, ऐसे तो नहीं हो सकता है ना, ये तो फॉल्स हो गया, ठीक है, फॉल्स हो गया। मतलब ऐसा थोड़ी है कि रिएक्टेंट को प्रोडक्ट में, प्रोडक्ट को रिएक्टेंट में कर देंगे और मेरा बैलेंस हो जाएगा, ऐसा थोड़ी होता है। तो ये फॉल्स हो गया।
क्वेश्चन में क्या है, what is wrong with the following chemical equation. अच्छा, इस इक्वेशन में हम लोग से रॉन्ग क्या है वो पूछा जा रहा है, ठीक है। तो इसमें रॉन्ग क्या दिख रहा है, देखिए यहाँ पर रॉन्ग है ना, ओ तो हमेशा ओ के टाइम में, ओ के फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करता है, तो यहाँ एक चीज़ रॉन्ग हो गया क्या, हम यहाँ लिख देते हैं एम जी और प्लस ओ टू, ठीक है, एम जी ओ, ये चीज़ हो गया। अब इसको अगर बैलेंस करते हैं, इसको अगर हम लोग बैलेंस करते हैं तो कितना हो जाएगा भाई, ऑक्सीजन यहाँ पर दो है और यहाँ पर ऑक्सीजन एक है, दो हो गया, दो एम जी हो गया, तो यहाँ पर टू भी लग गया। अब ये हो गया सही इक्वेशन। और हमेशा ध्यान में रखिएगा ऑक्सीजन जो होता है, ऑक्सीजन जो होगा वो हमेशा मॉलिक्यूलर फॉर्म में होगा, मॉलिक्यूलर फॉर्म में ही होगा, ठीक है। तो हमेशा O2 के फॉर्म में रहेगा। तो इसमें जो गलती था वो हम लोग को पता चल गया कि यहाँ पर O2 छूटा हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्या है, why does the symbol A Q, A Q represent in chemical reaction equation. इसका सिंपल सा आंसर आप लोगों को पता ही है, ए क्यू का मतलब एक्वस होता है। In a chemical equation A Q always represent for aqueous solution. Next है, why is photosynthesis considered an endothermic reaction. Photosynthesis जो प्रोसेस जो होता है ना वो एंडोथर्मिक रिएक्शन होता है, ऐसा क्यों? तो इसको पढ़ने से पहले हम लोग क्या करते हैं, फोटो, इसका फोटोसिंथेसिस का रिएक्शन लिख लेते हैं। उसमें होता है क्या, देखिए C O two plus H two O, ठीक है, C O two plus H two O gives क्या, C six H twelve O six और प्लस ओ टू, ये चीज़ हम लोग को मिलता है। और इसके अंदर होता क्या क्या है भाई, कहाँ से होता है, ये होता है सनलाइट में। हम लोग देखते हैं ना फोटोसिंथेसिस क्या चीज़ में होता है, सनलाइट के थ्रू। ये कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, ये हो गया आपका, आ, वाटर, ये, ये हो गया ग्लूकोज और ये हो गया ऑक्सीजन। अब हम लोग इसको पढ़ लेते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एंडोथर्मिक क्यों बोला जा रहा है, क्योंकि हम लोग सनलाइट को दे रहे हैं, मतलब सनलाइट इसमें यूज हो रहा है तभी ये चीज़ बन रहा है, इसको लेकर फिर ये चीज़ बनाया जा रहा है सनलाइट का यूज करके। Endothermic reactions are those in which heat is absorbed in the reaction. As we know that photosynthesis is a process that green plants and some other organisms use sunlight to synthesize food from carbon dioxide and water. किसका यूज होता है? सनलाइट, ठीक है, which turns into oxygen and glucose, जो कि ग्लूकोज और ऑक्सीजन में चेंज होता है। Plants absorb direct energy from the sun, plants direct energy सोख लेता है सन से, and thus consider photosynthesis is an endothermic reaction. That's why हम लोग बोल सकते हैं कि हाँ फोटोसिंथेसिस जो होता है ना कि वो एक एंडोथर्मिक रिएक्शन है। क्यों? क्योंकि इसमें एनर्जी अंदर आ रहा है, एनर्जी आ रहा है तभी ये चीज़ बन रहा है, और एक्सोथर्मिक में एनर्जी बाहर जाता है तब हम लोग बोलते हैं कि एक्सोथर्मिक है।
हाँ चलिए तो अब क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। How will you indicate the following effects in a chemical reaction? कैसे इंडिकेट करेंगे? A solution made in water, अगर solution made in water, water में जा रहा है तो solution made in water can be indicated by the symbol A Q, aqueous, मतलब अगर वाटर है तो उसमें हम लोग ए क्यू यूज करते हैं, which shows it is aqueous. Exothermic reaction, तो एक्सोथर्मिक में हीट आगे निकलता है, रिलीज होता है, तो an exothermic reactions can be indicated by heat, heat energy और energy on the product side. Product side में हम लोग लिखते हैं हीट हो गया चाहे हीट एनर्जी। और एंडोथर्मिक में क्या होगा, and endothermic reactions can be indicated by heat, heat energy और energy on the reactant side. हम लोग रिएक्टेंट साइड में हीट और एनर्जी को रखते हैं। एक्सोथर्मिक में प्रोडक्ट साइड में रहेगा और रिएक्टेंट साइड में कब रहेगा भाई, एंडोथर्मिक में। क्लियर हो गया ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन। यहाँ पर कुछ इक्वेशंस है जो हम आपके लिए सॉल्व भी करेंगे। क्वेश्चन में सबसे पहला क्या है, सबसे पहला क्वेश्चन बोल रहा है hydrogen sulphide, hydrogen sulphide gas burns in air to give water and sulphur dioxide. तो इसको सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। Hydrogen sulphide gas burns in air, इसका मतलब एच टू एस प्लस क्या हो गया, ओ टू, ठीक है। ये गिव्स कर रहा है या मतलब दे रहा है क्या, वाटर एंड सल्फर डाइऑक्साइड, तो वाटर हो गया एच टू ओ और plus sulphur dioxide that is S O two. अगर हम इसको बैलेंस करते हैं तो बैलेंस करेंगे तो कितना हो गया, देखिए इधर हाइड्रोजन है, इधर भी हाइड्रोजन दो टो, सल्फर इधर एक है, सल्फर इधर एक है, ऑक्सीजन इधर दो है, ऑक्सीजन दो और एक तीन हो जा रहा है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक टू लगाते हैं तो ऑक्सीजन मेरा चार हो गया, ठीक है। और यहाँ पर भी हम यूज़ कर सकते हैं, नहीं नहीं एच टू है ना, एस है, यहाँ टू एस हो गया, तो यहाँ पर भी हम लोग टू यूज़ कर दिए। अब मेरे पास हाइड्रोजन कितना हो गया, चार हो गया टोटल, हाइड्रोजन चार, हाइड्रोजन दो, यहाँ पर भी दो यूज़ कर लिए तो दो दूना चार, चार हो गया, और ऑक्सीजन मेरे पास हो गया कितना टोटल, तीन दूना छः और दो आठ, तीन दूना छः तो हो गया ना, दो इधर हो गया, दो दूना चार, दो यहाँ पर थ्री लग गया, बैलेंस्ड हो गया। ये बैलेंस आप भी कर सकते हो ईजिली, ठीक है। ये इक्वेशन हो गया। नेक्स्ट इक्वेशन क्या है भाई, phosphorus burns in oxygen to give phosphorus pentoxide. Phosphorus burn कर रहा है यानी कि P four plus burns in oxygen, oxygen में ये हमको क्या दे रहा है भाई, फॉस्फोरस पेंटाऑक्साइड। अब इसको बैलेंस कर लेते हैं, इसको बैलेंस करने के लिए हमको यहाँ टू लगाना पड़ेगा तो फॉस्फोरस हो गया, और पाँच है तो यहाँ पर हमको पाँच दूना दस, यहाँ पर पाँच लगाना पड़ेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में आते हैं, Carbon disulphide burns in air to give carbon dioxide and sulphur dioxide. Carbon disulphide, disulphide है तो C S two plus burns in air oxygen O two gives carbon dioxide C O two और plus sulphur dioxide S O two. अगर हम लोग इसको बैलेंस करते हैं तो सल्फर की जगह टू और यहाँ पर थ्री लग जाएगा, तो हमारा काम बन जाएगा। सब देख लीजिएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। आ, मेरे हिसाब से तो दिक्कत नहीं होगा, लेकिन अगर कहीं भी आपको लगे कि हाँ सर आप यहाँ से छूट गया है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Aluminium metal replaces iron from ferric oxide F E two O three gives aluminium oxide in air. तो एल्यूमिनियम हो गया, aluminium metal plus F E two O three, ये क्या दे रहा है हम लोग को, एल्यूमिनियम ऑक्साइड एंड आयरन। तो A L two O three और प्लस एफ ई। अगर हम लोग इसको रिएक्ट, रिएक्शंस को बैलेंस करते हैं, यहाँ आयरन है दो, यहाँ पर दो यूज़ कर सकते हैं हम लोग, एल्यूमिनियम दो, एल्यूमिनियम दो हो गया, ऑक्सीजन दो, तीन मेरा है तो तीन ऑलरेडी चढ़ गया, ये भी हो गया। Next question, barium chloride reacts with zinc sulphate, ठीक है, बेरियम क्लोराइड क्या है, zinc sulphate to zinc chloride and barium sulphate. तो बेरियम क्लोराइड का फॉर्मूला क्या तो कितना हो गया, B A C L two और plus reacts with zinc sulphate Z N S O four, Z N S O four, ये हमको क्या देगा, zinc chloride and barium sulphate. Zinc chloride यानी कि Z N C L two और barium sulphate that is B A S O four. अब इसको अगर हम लोग बैलेंस करते हैं तो मेरे हिसाब से बेरियम बेरियम ठीक है, जिंक जिंक ठीक है, सल्फर भी सल्फर भी ठीक है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन क्लोरीन, ये बैलेंस्ड इक्वेशन है ऑलरेडी, ठीक है। तो ये आप भी प्रैक्टिस कर सकते हैं और हम बता ही दिए, अगर कुछ गड़बड़ होगा तो आप लोग देख लीजिएगा, मिला लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन में आते हैं। Write the balanced chemical equations for the following reaction. यहाँ भी वही करना है। केमिकल हाइड्रोक्साइड, सॉरी केमिकल लिखा गया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होगा यहाँ पर, ठीक है, calcium, calcium hydroxide plus carbon dioxide gives calcium carbonate और प्लस वाटर, सबसे पहला नंबर। तो पहला नंबर के लिए क्या हो जाएगा भाई, C A O H whole two calcium hydroxide, तो यही होता है, plus carbon dioxide C O two gives क्या दे रहा है, calcium carbonate C A C O three और प्लस एच टू ओ। अगर हम लोग इसको बैलेंस करते हैं तो मेरे हिसाब से बैलेंस ये ऑलरेडी है, ऑक्सीजन दो दो चार, कार्बन कैल्शियम ऑलरेडी बैलेंस्ड है। चलिए दूसरा आते हैं। दूसरा में क्या है, aluminium plus copper chloride, aluminium हो गया और plus copper chloride C U C L two, ठीक है, gives aluminium chloride A L C L three हो गया, फॉर्मूला बहुत सारा याद रखना पड़ता है, और कॉपर हो गया दैट इज सी यू।
अगर इसको हम लोग बैलेंस करते हैं तो यहाँ एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम तो ठीक है, क्लोरीन है, क्लोरीन दो है, कॉपर है, कॉपर है, क्लोरीन दो है यहाँ पर ना, तो यहाँ पर अगर तीन करते हैं तो यहाँ पर हमको दो करना पड़ेगा, और यहाँ दो किए तो यहाँ दो करना पड़ेगा, और सी यू यहाँ पर तीन करना पड़ेगा। हो गया डन। क्लियर है, समझ में आ गया आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन में twelve, complete the balance, complete and balance the following equations. N A O H, ठीक है, एन ए ओ एच है, यहाँ पर नंबर थोड़ा सा लिखा है ऊपर नीचे नहीं हुआ, एन ए ओ एच है, यहाँ पर लिख भी देते हैं हम लोग एन ए ओ एच और प्लस क्या ऐड करेंगे, क्या मतलब उसके साथ जोड़ेंगे तो N A two S O four बनेगा, ठीक है, यहाँ पर ऐसे कर देते हैं, और बना है क्या है N A two S O four और plus H two O, N A two S O four plus H two O. तो एन ए ओ एच है, यहाँ पर हम लोग ऐड कर देंगे क्या एच टू एस ओ फोर, ठीक है, एच टू एस ओ फोर। दूसरा इक्वेशन क्या है, C A O H whole two, C A O H अभी तो बनाए इसको होल टू प्लस यहाँ पर क्या ऐड करेंगे, ये बन जाएगा सी ए सी ओ थ्री और प्लस एच टू ओ, यहाँ पर कितना हो जाएगा C A C O H whole two C O two. तो एक में हो गया H two S O four और एक में हो गया सी ओ टू। चलिए नेक्स्ट क्या है, correct and balance the following equation, C A plus H two O C A O H, ये तो गलत है, क्या होगा भाई, C A C A plus H two O gives C A O H whole two और प्लस एच टू होना चाहिए, है ना। सी ए और एच टू ओ, अब बैलेंस अगर करते हैं तो मेरा सिर्फ यहाँ पर टू लग जाएगा, two H two, two H two इधर से हो गया कंप्लीट, कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट का देख लेते हैं, एन प्लस एच, ऐसा कौन सा इक्वेशन होता है भाई, यहाँ होगा एन टू और प्लस एच टू, ठीक है, N two plus H two, यहाँ बन जाएगा हमारा एन एच थ्री। तो एन एच थ्री है तो यहाँ पर कर देते हैं थ्री टू जा सिक्स हो गया, ये टू थ्री जा सिक्स हो गया, यहाँ पर टू ऑलरेडी है ही, ठीक है। तो सही इक्वेशंस मेरा ये बन गया। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। Question number fourteen, write complete balanced equations for the following equation reactions. Calcium solid, ये सब हमको पूरा का पूरा कंप्लीट इक्वेशन बनाना है, तो चलिए बना लेते हैं। कैल्शियम है, सॉलिड है, तो कैल्शियम को नंबर वन के लिए कैल्शियम है सी ए, यहाँ एस लिख देते हैं, प्लस वाटर है एच टू ओ है, यहाँ लिक्विड लिख देते हैं, gives calcium hydroxide solution C A O H whole two है, और ये सॉल्यूशन मेरे को मिल रहा है, ठीक है, सॉल्यूशन है एक्वस सॉल्यूशन, ठीक है ना, एक्वस बोलते हैं, प्लस और हाइड्रोजन गैस, ये मेरा H2 मिल रहा है गैस के फॉर्म में। अगर हम लोग बैलेंस करते हैं तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हमको बैलेंस करना पड़ेगा टू एच टू ओ, बाकी सब क्लियर है। चलिए दूसरा आते हैं सल्फर डाइऑक्साइड, तो एस ओ टू है, यहाँ पर गैस हो गया, प्लस ओ टू हो गया, यहाँ पर गैस हो गया, यहाँ पर एस ओ थ्री हो गया, यहाँ पर गैस हो गया, ठीक है, सल्फर ट्राइऑक्साइड। अगर बैलेंस करने चलते हैं तो टू हो जाएगा, दो ठो सल्फर है तो यहाँ पर भी दो ठो सल्फर लगा देना पड़ेगा, काम मेरा हो गया। तो ये हो गया इस दोनों का बैलेंस्ड इक्वेशंस। बैलेंस इसलिए हम कर दे रहे हैं ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। चलिए यहाँ पर भी है क्वेश्चंस, बहुत सारे बैलेंस्ड इक्वेशंस हैं। जो लोग बैलेंस इक्वेशंस करने जानते हैं, बनाने जानते हैं, वो फटाक फटाक जल्दी से जल्दी मिलाइए और मेरे से मिला लीजिएगा। सबसे पहला क्या है, N A plus O two N A two O. तो यहाँ पर अगर बैलेंस करते हैं, लिख लेते हैं N A plus O two gives N A two O. अगर हम लोग बैलेंस करने जाते हैं तो यहाँ पर टू हो जाएगा और एन ए की जगह पर फोर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इक्वेशन क्या है, एच टू ओ टू और प्लस, नहीं प्लस नहीं है, गिव्स हम लोग को मिल रहा है एच टू ओ और प्लस ओ टू। अगर बैलेंस करते हैं तो यहाँ पर टू और यहाँ पर भी टू, यहाँ पर है M G O H whole two plus H C L gives M G C L two और प्लस एच टू ओ। अगर बैलेंस करने चलते हैं तो हम लोगों को लगाना पड़ जाएगा, हाइड्रोजन है यहाँ पर, यहाँ पर टू लगा दीजिए तो यहाँ पर भी टू लग जाएगा, तो आपका काम आसान हो गया, बैलेंस्ड हो गया। चलिए नेक्स्ट में है हमारा क्या, एफ ई और plus O two gives F E two O three. अब हम लोग इसको बैलेंस कर लेते हैं तो एफ ई टू है तो यहाँ पर अगर दो दूना चार करेंगे तो यहाँ पर चार करना पड़ेगा, टू यहाँ पर चार हो गया और यहाँ पर तीन दूना छः है तो तीन हो गया। चलिए N H three C U O, N H three plus C U O gives C U और प्लस एन टू और plus H two O. N H three plus C U O, C U plus N two plus H two O. इसको हम लोग को बैलेंस करना है। इसको बैलेंस करेंगे कैसे भाई, एन एच थ्री है यहाँ पर हाइड्रोजन, नाइट्रोजन यहाँ पर कर देते हैं दो, यहाँ पर हो जाएगा टू, सही है, सी यू यहाँ पर हो जाएगा थ्री, यहाँ पर भी हो जाएगा थ्री, यहाँ पर भी हो जाएगा थ्री, बस काम खत्म। A L two S O four, ठीक है, A L two S O four का होल थ्री है प्लस एन ए ओ एच है, गिव्स दे रहा है ए एल ओ एच का होल थ्री और plus N A two S O four. इसको बैलेंस करना है।
इसको चेंज कर देते हैं कलर ताकि पता चल जाए छोटा जगह पड़ रहा है, है ना। N A two S O four है, यहाँ पर हो जाना चाहिए थ्री, थ्री हो जाएगा ये, तो मेरा ए एल के जगह पर भी आ जाएगा और यहाँ पर भी आ जाएगा, तो सोडियम टोटल हो जाएगा छः और ए एल की जगह पर आ जाएगा मेरा टोटल टू। ये हो गया क्लियर, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट में आते हैं, एच एन ओ थ्री है, H N O three plus C A O H whole two gives C A N O three का होल टू और एच टू ओ। बैलेंस करते हैं, यहाँ two C A N O three है, यहाँ तो कुछ नहीं जाएगा, यहाँ पर हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन यहाँ पर टू। नेक्स्ट आते हैं N A O H plus H two S O four gives N A two S O four और प्लस एच टू ओ। अगर इसको बैलेंस करते हैं, सबसे पहले यहाँ टू लगा देते हैं, तो यहाँ जैसे ही मेरा टू लगेगा H two S O four N A O H, यहाँ पर भी टू लग जाएगा, यहाँ पर मेरा टू लगेगा N A two S O four, दो हाइड्रोजन, ठीक है, ठीक तो है, सारा काम हो गया, बैलेंस हो गया था। Last B A C L two plus H two S O four gives B A S O four और प्लस एच सी एल। इसको बैलेंस हमको नहीं लगता करने का जरूरत है, B A C L two ये ऑलरेडी कंप्लीट है, ठीक है, ये भी हो गया। प्रैक्टिस देखिए, इसी को कहते हैं, प्रैक्टिस कीजिएगा ना तो आपको जल्दी जल्दी पता चल जाएगा कि कहाँ क्या लगाना, फटाक फटाक फटाक, ठीक है। ये जल्दी जल्दी होना चाहिए। आप लोगों को दस क्वेश्चन दे दिया जाएगा तो बस आप लोग कर रहे तो कर रहे हो, गुना भाग गुना भाग करने में लगे हुए, ये बनाते बनाते आ जाते हैं, इसलिए बोलते हैं प्रैक्टिस कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, नेक्स्ट है फिल इन द ब्लैंक्स है। अच्छा सिंपल क्वेश्चन है, क्या है, chemically, chemical equation, chemical equations are balanced to satisfy the law of conservation of mass. यहाँ पर क्या फिल कर सकते हैं, law of conservation of mass, ठीक है। A solution made in water is known as aqueous solution indicated by the, हाँ ये तो हो गया एक्वस सॉल्यूशन, मच्छर भी पढ़ने चला आता है, इसको डिनोट करते हैं ए क्यू से, ठीक है, ये भी कंप्लीट हो गया, क्लियर है, कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलिए फिर से क्वेश्चन नंबर हमारा आ गया सेवनटीन, ठीक है। <clears throat> इतना मच्छर, बाप रे।
हो, चलो क्वेश्चन नंबर 17 देख लेते हैं। क्या है? केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशन, वही है, वेरी शॉर्ट टाइप हम लोग को देखना है, इसमें थ्योरी बेस्ड है। What type of reaction is represented by the digestion designation बोला था, digestion of food in our body. हमारे बॉडी में जो डाइजेशन होता है वो किस टाइप का रिएक्शन होता है। चलो भाई देख लेते हैं। अ डीकम्पोजिशन रिएक्शंस, आवाज जा रहा होगा आई होप सो आपको अच्छे से, ठीक है। A decomposition reaction is a reaction which is represented by the digestions of our body is nothing but a chemical reaction where food that we are having is further broken down into digestible nutrients. देखो हम लोग के बॉडी में जो भी होता है डाइजेशन ऑफ फूड जो होता है ना वो डीकम्पोजिशन रिएक्शन होता है, और उसी के थ्रू सारा का सारा न्यूट्रिएंट्स वगैरह टूट टाट कर इधर उधर जाकर ब्लड्स के थ्रू एनर्जी के फॉर्म में इधर उधर चला जाता है, ठीक है। Such as fats, proteins, carbohydrates, ये सब चीज़ जाता है which are essential for the proper functioning of a human body. तो हमारा बॉडी में जो, जो डाइजेशन ऑफ फूड जो हो रहा है वो किसके बेसिस पर चलता है भाई? Decomposition reaction. Next one, name the various types of chemical reactions. आपको पता ही है there are many types of chemical reactions. Here are the names: combination reactions, decomposition reaction, displacement reaction, double displacement reaction, oxidation and reduction reaction. Next question, why does the color of copper sulfate solution change when an iron nail is kept immersed in? ठीक है, जैसे ही कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में आयरन नेल को डालते हैं तो कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन का कलर चेंज हो जाता है। क्यों भाई? तो it is a displacement reaction, ये एक टाइप का डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। क्यों? देखिए, copper sulphate solution change its colour because the iron nail dipped in the solution is more reactive than copper. Iron जो होता है ज़्यादा रिएक्टिव होता है कॉपर से, तो जो ज़्यादा रिएक्टिव होता है वो कमज़ोर वाले को हटाकर उसके जगह पर बैठ जाता है, and it displaces the molecules, किसका? कॉपर का। तो the copper gets deposited over the nails as the copper sulphate solution becomes iron sulphate solution and colour changes from blue to green. समझ रहे? तो ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस का बहुत अच्छा ही खासियत होता है कि जो कमज़ोर होता है उसको हटा के घर से बाहर कर देता है, उसके जगह पर बैठ जाता है और फिर सारे के सारे रिएक्शंस में उलट फेर करता है। ठीक है, ये भी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट में क्या है? Write the balance chemical equations for the following reaction. Zinc plus silver nitrate, zinc plus silver nitrate. चलिए बना लेते हैं। तो जिंक का हम लोग लिखते हैं जेड एन, सिल्वर नाइट्रेट होता है ए जी एन ओ थ्री, ये हमको दे रहा है zinc nitrate Z N N O three का होल टू और प्लस ए जी। इसको बैलेंस कर लेते हैं। तो अगर बैलेंस करते हैं, इधर जिंक है, इधर जिंक है, एन ओ थ्री दो है, तो हमको यहाँ पर दो, दो लगाना पड़ेगा। एन ओ थ्री नाइट्रोजन है ना, यहाँ लगा लेते हैं हम लोग, तो काम मेरा आसान हो गया। अब देखो यहाँ पर सिर्फ हमको दो लगाना पड़ेगा, हो गया, कितना आसान था। चलिए भाई चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। Which terms is used to indicate the developments of unpleasant smell and taste in fat and oil containing food due to aerial oxidation? Aerial मतलब एयर के प्रेजेंस में, when they are kept exposed for a considerable time. और देखिए इसका आंसर कितना सिंपल है। Rancidity is the term used. इस सब चीज़ के लिए क्या होता है, जैसे कोई भी चीज़ खाने पीने वाला चीज़ जो तेलीय चीज़ होती है ना, ऑयली चीज़, उसमें रेनिसिडिटी टर्म यूज्ड होता है। तो rancidity is term used and the condition is produced by the aerial oxidation of unsaturated fat present in food and other products. It is the complete incomplete oxidation of fats and oils when exposed to air, light or moisture. बहुत ही जैसे आप लोग तला वगैरह चीज़ अगर हम लोग रख देते हैं ज़्यादा दिन तक, दो चार दिन तक, तो ख़राब होने लग जाता है। तो उसके पीछे यही है रेनिसिडिटी वाला टर्म यूज हो रहा है। नेक्स्ट, हाँ, थोड़ा सा सांस ले लेते हैं, मच्छर अलग परेशान कर रहा है। ठीक है, आवाज़ जा रहा है। What is the general name of the chemical which are added to fat and oil containing food to prevent the development of rancidity? मतलब रेनिसिडिटी से अगर बचना है तो हम लोग क्या उसमें यूज कर सकते हैं? तो antioxidants are the chemical used are added to fat and oil containing foods to slow और delay the development of rancidity. तो हम लोग क्या यूज करते हैं? Antioxidant. Natural antioxidants are ascorbic acid, ठीक है, एंड टोकोफेरोल्स, ठीक है ना। एस्कॉर्बिक एसिड एंड टोकोफेरोल्स जो होता है ना, वो होता है हमारा natural antioxidants. Whereas synthetic antioxidants, तो नाम याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है नाम, ठीक है ना। कौन कौन सा हो गया भाई? अगर हम लोग बोलते हैं नेचुरल बेसिस पर, ठीक है, नेचुरल बेसिस पर अगर बोलते हैं तो हमारा हो गया क्या? एस्कॉर्बिक एसिड, एस्कॉर्बिक एसिड और टोकोफेरोल, टोकोफेरोल्स, ठीक है। और अगर सिंथेटिक में आ जाते हैं, सिंथेटिक में अगर आते हैं तो इसमें हम लोग हम लोग को मिलता है B H A, B H A और एक मिलता है बी एच टी। इसका पूरा नाम देखिए यहाँ पर है, ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सीनिसोल और फिर ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सीटोलिन, ये चीज़। तो बी एच ए और बी एच टी ये दो सिंथेटिक एंटीऑक्सीडेंट्स और ये हेल्प करता है रेनिसिडिटी डेवलपमेंट को कम करने में, मतलब रेनिसिडिटी ज़्यादा अगर हो रहा है तो उसको कम कर देता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। State an important use of decomposition reaction. The decomposition of silver chloride into silver and chloride used in photography and in human. देखो अब डिकम्पोजिशन का हम लोग को यूज देखना है, तो डिकम्पोजिशन का यूज कैसे कैसे हम लोग देख सकते हैं हमारे डेली लाइफ में।
तो सबसे पहला, the decomposition of silver chloride into silver, silver chloride into silver and chlorine by light is use in photography. मतलब क्या, डिकम्पोजिशन का यूज किसमें हो रहा है भाई? फोटोग्राफी में। In the human body this reaction help in the digestion of food in the stomach. Decomposition reactions में ही हम के वजह से हमारे स्टमक में जो खाने का डाइजेशन होता है। The decomposition reaction is used in the manufacture of cement and gypsum. Cement और जिप्सम बनाने में हेल्पफुल होता है decomposition reaction. This reaction is used in the process of welding. Welding जो होता है ना, तो देखते हैं लोहा हुआ का सामान टूट गया, ग्रिल व्रिल बनता है, उसमें भी ये काफ़ी मात्रा में यूज होता है डिकम्पोजिशन रिएक्शन है। आ रहा है समझ में? चलिए next question 24, what are antioxidants, why are they added to fat and oil containing foods? ये क्वेश्चन लगभग लगभग रिपीट हो गया। Antioxidants are the chemical which are added to fat and oil containing foods to slow or delay the development of rancidity. Natural antioxidants are ascorbic acid and tocopherols, whereas synthetic antioxidants included butylated hydroxyanisole BHA and butylated hydroxytoluene BHT. Antioxidants can be nutrient as well as enzymes that are especially proteins that can assist in the chemical reaction. ये एंटीऑक्सीडेंट्स क्या हो सकता है भाई? न्यूट्रिएंट्स भी हो सकता है एज वेल एज एंजाइम्स भी हो सकता है, specially protein that can assist the chemical reaction and prevent development such as cancer. जो बचाता है किस चीज़ से, किस चीज़ को बनने से? Cancer, heart attacks and many other chronic disease. तो एंटीऑक्सीडेंट्स हम लोग के लिए ज़रूरी है, लेकिन अगर नेचुरल फॉर्म में मिल जाता है एंटीऑक्सीडेंट्स तो बहुत अच्छी बात है। एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत ज़्यादा टैबलेट के फॉर्म में ये वो नहीं खाना चाहिए। Next, explain why food products containing fats and oils like potato chips are packaged in nitrogen. क्यों नाइट्रोजन, यानी जैसे लेज वगैरह, कुरकुरेज वगैरह हम लोग जो खाते हैं, लेज हो गया, कुरकुरे हो गया, ये सब जो खाते हैं उसमें क्या डाल देता है पैकेट में? पैकेट में नाइट्रोजन गैस डाल देता है। तो ऐसा क्यों डालता है? तो the packets of chip for foods containing fats and oils is flushed with nitrogen. ठीक, this is because nitrogen act as an antioxidants. क्यों? नाइट्रोजन जो होता है ना वो एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है, एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है। And this packaging is to prevent the food products from being oxidise, और जो भी फूड प्रोडक्ट है उसको ऑक्सीडाइज होने से रोकता है। If we pack it with oxygen, अगर ऑक्सीजन के साथ पैक कर देते हैं, it reacts with become rancid, the smell and taste will change and will start to decay. अगर उसको आ, क्या बोलते हैं, जैसे देखते होंगे ना कभी-कभी हम लोग लेज खाने के लिए जाते हैं, जब फाड़ रहे होते हैं, पैकेट निकाल रहे होते हैं, तो कभी-कभी एक्स्ट्रा फट जाता है, ठीक है। तो ऑलरेडी किसी ना किसी का रखा हुआ रहता है कि चलो ठीक है, कोई फाड़ के चला गया पहले से ही, तो उसमें क्या होता है ना, स्मेल आ जाता है, उसका टेस्ट ख़राब हो जाता है। और लेकिन नाइट्रोजन से क्या होता है, उसका टेस्ट ऑलरेडी बरकरार रहता है। क्यों? क्योंकि वो एक एंटीऑक्सीडेंट है।
Next question, give one example of decomposition reaction which is carried out. सबसे पहला विथ इलेक्ट्रिसिटी, मतलब हम लोग को एक एग्जाम्पल देना है जो डिकम्पोजिशन रिएक्शन होना चाहिए लेकिन एक तो इलेक्ट्रिसिटी से होना चाहिए और एक तो हाइट से अप्लाई, मतलब अप्लाइंग हीट के थ्रू। तो चलिए भाई इलेक्ट्रिसिटी से अगर करने हैं तो हम लोग सबसे अच्छा वाटर है, एच टू ओ डिकम्पोज होता है किसमें भाई, एच टू और प्लस ओ टू, अगर रिएक्शन बैलेंस करते हैं तो ये हो गया, ठीक है। इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस भी बोलते हैं इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू जो होता है। और अगर देखते हैं अप्लाइंग हीट तो मेरे पास है कौन सा भाई, N A H C O three, sodium, sodium bicarbonate, ठीक है। ये टूटता है क्या भाई, सी ओ टू में, ये गैस हो गया, फिर आपका टूटेगा एच टू ओ, ये भी गैस हो गया, और plus N A two C O three sodium carbonate में, जो कि हम लोग को मिल जाता है सॉलिड के फॉर्म में, ठीक है। अगर बैलेंस करते हैं तो यहाँ टू लग जाता है, बाकी आपको दिख ही रहा होगा ये बैलेंस्ड हो गया होगा। तो बाय अप्लाइंग हीट, यानी कि इसको हीट देते हैं, ठीक है, हीट में हो जाएगा और ये इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस में, ठीक है। Next question, what type of chemical reaction is used to extract metals from the naturally occurring compound like oxide and chloride? ठीक है, तो इसमें decomposition reaction is used to extract several metals from their naturally occurring compounds like oxides and chlorides. जैसे एक एग्जांपल ले लेते हैं हम लोग सोडियम का, NaCl डिकम्पोज करते हैं, हम लोग को मिल जाता है सोडियम और प्लस क्या चीज़, क्लोरीन, ठीक है, क्लोरीन अगर बैलेंस करते हैं इसको two N A C L two N A हो गया, तो ये हम लोग को इक्वेशन प्राप्त हो गया। Next question, name two antioxidants which are usually added to fat and oil containing foods to prevent rancidity. तो antioxidants are used to preservatives in fat containing foods, antioxidant to slow up the development of rancidity due to oxidation, ये हो गया। और कुछ का नाम तो, तो already B H T, B H A, ठीक है ना, butylated hydroxytoluene B H T and butylated hydroxyanisole B H A can also be used as antioxidants with great half life than natural antioxidants, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Write one equation each of the decomposition reaction where energy is supplied in form of heat, light and electricity. तो अलग-अलग सबका हम लोग को एक एग्जाम्पल लिखना है, तो चलिए लिख लेते हैं। Decomposition reaction when heat is supplied, तो इसके लिए एक है लीड नाइट्रेट वाला। चलिए, तो P B N O three whole two, ये अगर डिकम्पोज होता है तो हम लोग को मिल जाता है, सॉरी क्या हो रहा है, हाँ ये डिकम्पोज होता है तो हम लोग को मिलता है P B O plus N O two और प्लस ओ टू। अगर बैलेंस करते हैं तो इधर यहाँ पर नाइट्रोजन है तो नाइट्रोजन हमारा हो जाएगा, यहाँ पर फोर लगा देते हैं तो यहाँ पर हमारा टू आ जाएगा, यहाँ पर भी टू आ जाएगा। तो ये हो गया क्या, हीट अप्लाइड का। Decomposition reaction when light is supplied, तो लाइट जब लाइट देते वो सिल्वर वाला में आ जाएगा, तो A G C L, A G C L decompose करेगा ए जी में और क्लोरीन में देगा, तो टू ए जी यहाँ भी हो जाएगा, टू ए जी यहाँ भी हो जाएगा। Decomposition reaction where electricity is क्या बोल रहे हैं, सप्लाइड, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाइड हो रहा है, तो इससे पानी से अच्छा तो कोई हो ही नहीं सकता है भाई। H two plus O two, यहाँ पर टू कर देते हैं, यहाँ पर भी टू कर देते हैं, तो हमारा तीनों का रिएक्शन तैयार। Next, in the refining of silver the recovery of silver from silver nitrate solution involve displacement by copper metal. Write down the chemical equation of the reaction involved. चलिए, तो क्या है रिफाइनिंग ऑफ सिल्वर, तो किससे भाई, सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन से, तो A G N O three solution है मेरा, ये एक्वस सॉल्यूशन होता है, और प्लस किसने, कॉपर से, कॉपर के थ्रू बोला ना क्वेश्चन में, तो क्या है silver nitrate solution involve displacement by copper metal, write down the, हाँ तो इसके थ्रू हम लोग को मिलता क्या है, copper nitrate, copper nitrate N O three का होल टू, ये भी एक्वस हो गया, ठीक है, इसको भी ब्रैकेट में रखिएगा, और प्लस फिर ए जी सॉलिड फॉर्म में। अगर बैलेंस करते हैं तो अगर यहाँ पर टू, यहाँ पर भी टू, एन ओ थ्री के थ्रू सो मेरा नाइट्रोजन हो गया टू, ऑक्सीजन हो गया छः, हाँ कंप्लीट, ये हो गया हमारा इक्वेशन। समझ में आ गया, इसलिए हम जगह छोड़ के रखे थे कि ताकि आपको इक्वेशन लिख के समझा पाए। नेक्स्ट है what type of reactions are represented by the following equations. अब टाइप्स ऑफ रिएक्शंस के थ्रू हम लोग को पहचानना है। देखिए यहाँ पर C A C O three plus C A O और सी ओ टू है, तो ये क्या हो रहा है, टूट रहा है ना, तो ये क्या बन गया हमारा डीकम्पोजिशन रिएक्शन, डीकम्पोजिशन, ठीक है। नेक्स्ट क्या बन रहा है भाई, C A O plus H two O, ये कंबाइन हो रहा है तो कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन, ठीक है। F E S O four decompose होकर F E two O three, S O two और एस ओ थ्री बना, तो ये भी हमारा क्या हो गया, डीकम्पोजिशन, डीकम्पोजिशन, ठीक है। N H four C L, N H three और एच सी एल हो गया, ये भी डीकम्पोज हो रहा है तो डीकम्पोजिशन हो रहा है, टूट रहा है ना। और last but not least C A O two, ये बन रहा है मेरा कॉम्बिनेशन, हो गया। नेक्स्ट में आते हैं, इसमें क्या है भाई, अच्छा what type of chemical reaction takes place, इसमें वही करना है। Magnesium wire is burnt in air, तो जब मैग्नीशियम वायर बर्न करता है तो क्या हो जाएगा, ये एग्जाम्पल हो गया हमारा कॉम्बिनेशन रिएक्शन का, ठीक है, कॉम्बिनेशन। ये हमारा क्या हो गया, लाइमस्टोन इज हीटेड, डीकम्पोजिशन टूटता है, ठीक। Silver bromide is expose to sunlight, ये silver bromide is expose to sunlight, ये भी डिकम्पोजिशन हो गया। Electricity is pass through water, ये भी डिकम्पोजिशन हो गया। Last, ammonia and hydrogen chlorine, chlorine, hydrogen chloride are mixed, ये मिक्स्ड हो रहा है तो कॉम्बिनेशन हो गया, ठीक है। चलिए आई होप कि आपको समझ में आ रहा है सब कुछ, सारा क्वेश्चंस प्रैक्टिस आपका सही से हो रहा है। अगर अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा, और आप यहाँ तक पहुँचे हैं तो इसका मतलब आप डेफिनेटली आप डेडिकेटेड हैं कि आपको टेंथ में मार्क्स बहुत अच्छा चाहिए। तो बस ऐसे ही लगे रहिए, ठीक है, और प्रैक्टिस करते रहिए, और मार्क्स तो आना ही है हर हाल में, अगर पढ़िएगा तो मार्क्स आराम से आएगा। चलिए आगे देखते हैं क्या है। What type of chemical reactions are represented by the following equation? A plus B C, अच्छा ये पूरा का पूरा फॉर्मूला के टर्म में दिया हुआ है, A plus B C और ए सी प्लस बी, ये हो गया डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होता है ना, इससे लिख देते हैं डिस्प्लेसमेंट, ठीक। ए प्लस बी और ये बन रहा है सी में, तो ये हो गया कॉम्बिनेशन, ठीक। चलिए X gives Y plus Z, ये हो गया टूट रहा है decomposition. P Q R S P S R Q, ये हो रहा है पी क्यू आर एस, ये चेंज हो रहा है ना, इंटरचेंज हो रहा है, डबल डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। और फिर ये है A two O three, A two O three two B, अच्छा ए टू ओ थ्री ये ऐसे लिखा हुआ है, A two O three plus two B और gives B two O three और प्लस टू ए, ये ऐसे लिखा हुआ है। तो ये क्या हुआ, ये हमारा बन रहा है, कितना बन रहा है भाई, ए टू ओ थ्री है, ये हो गया डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है। समझ में आ गया ये कैसे किया जाता है, ये आप लोग बहुत पहले भी थ्योरी में पढ़े ही होगे, ऐसा नहीं कि नहीं पढ़े हो। चलिए next question 34, balance the following chemical equation. Balance करना है तो पहले इक्वेशंस को लिख लेते हैं ताकि अच्छा रहेगा, है ना।
F E S O four, F E two O three plus S O two और प्लस एस ओ थ्री। अब अगर इसको बैलेंस करना है तो F E two O three है, O three S O three, यहाँ खाली टू लगा दीजिए, काम हो गया, ये बैलेंस्ड हो गया total. Next P B N O three, N O three का होल टू है, फिर पी बी ओ है प्लस एन ओ टू है और प्लस ओ टू है। तो यहाँ पर पी बी है, ऑक्सीजन है, ठीक है, नाइट्रोजन है दो, यहाँ पर टू लगा देते हैं, लेकिन टू लगाएंगे तो वो हो जाएगा चार, तो यहाँ पर चार और यहाँ पर टू, तो मेरा दो और दूना चार हो गया, यहाँ पर भी टू हो गया, ये भी क्लियर है, समझ में आ रहा है। तो आप लोग को बैलेंस, आप लोग को बैलेंस करने आता ही है, तो आप लोग प्रैक्टिस कर ही लीजिएगा। Which are the following combination and which is the displacement, कौन सा कॉम्बिनेशन है, कौन सा डिस्प्लेसमेंट है। तो देखिए यहाँ पर सी एल टू है और यहाँ पर टू के आई है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है ना, डिस्प्लेस कर रहा है, जगह चेंज कर रहा है, तो ये क्या हो गया हमारा डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट। और ये हो गया हमारा कॉम्बिनेशन, दो तो था ही, तो एक जब हो गया डिस्प्लेसमेंट तो ये कॉम्बिनेशन में चला गया। नेक्स्ट में आते हैं, what type of reactions are represented by the following equation. अभी तो बना ही रहे थे, चलिए फिर से बना लेते हैं ऐसा टाइप का क्वेश्चन। सी ए ओ और सी ओ टू, ये हो गया कॉम्बिनेशन, ठीक है। N A H two O, ये हो गया डिस्प्लेसमेंट, प्लेस चेंज कर रहा है अपना, ठीक है। M G C U S O four, ये भी डिस्प्लेसमेंट, ये तो पहले से पॉपुलर है। N H four N two N two N H two decomposition, और C U S O four N A O H और C U O H whole two, ये डबल डिस्प्लेसमेंट, डबल डिस्प्लेसमेंट, ठीक। चलिए नेक्स्ट में आ जाते हैं। In the following reactions between lead sulphide and hydrogen peroxide, ठीक है, एच टू ओ टू होता है, विच सब्सटेंसेस इज रिड्यूस्ड, इसमें साफ साफ दिख रहा है कि कौन सा रिड्यूस्ड हो रहा है भाई, तो एच टू ओ टू रिड्यूस्ड हो रहा है, H two O two is reduced, घट गया ना, एच टू ओ टू था यहाँ एच टू ओ हो गया। तो विच सब्सटेंस इज ऑक्सीडाइज, तो इसमें पी बी एस जो हो गया वो इज ऑक्सीडाइज्ड हो गया। कितना आसान था, थ्योरी अगर आपको पता है तो आप लोग फटाक फटाक। Identify the components oxides in the following reaction, इसमें पूछा जा रहा है कौन सा कंपोनेंट क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज हो रहा है। तो एच टू एस था, एस था, हाइड्रोजन हटा, तो ये हो गया H two S is oxidised.
हो गया। चलिए, When sulfur dioxide gas is passed through the saturated solution of hydrogen sulfide, the following reactions occurs: SO2, 2H, H2S or H2 or 3S. In this reaction, which substance is oxidized and which one is reduced? तो ऑक्सीडाइज कौन हो रहा है भाई? ऑक्सीडाइज हो रहा है हमारा H2S है ना, क्योंकि यहाँ से 3S H2 हट रहा है, ये हो गया H2S। और रिड्यूस्ड कौन हो रहा है? रिड्यूस्ड हमारा हो गया SO2। कितना आसान था, वेरी शॉर्ट था। चलिए लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, बट इसके बाद फिर आएगा हमारा शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। ये तो वेरी शॉर्ट था, शॉर्ट टाइप आएगा, इंपॉर्टेंट है। तो चलिए लास्ट क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व कर लेते हैं। The addition of oxygen to a substances is called oxidation. Addition of oxygen, ये हो गया क्या भाई? Oxidation. Whereas the removal of oxygen is called reduction. यहाँ क्या हो जाएगा? रिडक्शन। ठीक है, चलो भाई, antioxidants are often added to fat containing food to prevent reduction, prevent reduction due to oxidation, due to oxidation. ठीक है, तो नहीं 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 नहीं, एक सेकेंड एक सेकेंड, गलती हुआ मेरे से, या नहीं। Addition, antioxidants are often added to fat containing foods to prevent rancidity. यहाँ रेंसिडिटी होगा ना, हाँ। अब आगे देख लेते हैं इसमें addition of hydrogen to a substance is called, इस ब्लैंक्स में क्या हो जाएगा भाई? रिडक्शन। ठीक है, और इस ब्लैंक्स में क्या हो जाएगा? Renewable of, removable of hydrogen है, दैट मीन्स कि ये हो गया हमारा ऑक्सीडेशन। ठीक है, तो ये हो गया हमारा पर यहाँ पर एक चैप्टर से, मतलब कि पहला चैप्टर से जितना भी वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन होगा, और भी क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है ना, तो वो जो हमको लगा कि नहीं चलो ठीक है, अच्छा है, बुक में भी है, सब कुछ है, तो वो हम सॉल्व करा दिए, आप लोगों को प्रैक्टिस करा दिए। तो आप इसको एक बार ज़रूर देखिएगा, लिख लिख के प्रैक्टिस कीजिएगा। जब हम लिख रहे हैं, जब हमको ज़रूरत नहीं है फिर भी हम लिख रहे हैं आप लोग के लिए, तो आप लोग को लिखना बनता ही है। ठीक है, तो चलिए अब मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा, उन लोग को भी आ, पसंद आएगा वीडियो, ठीक है ना, और हेल्प हो जाएगा। और अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा लोगों को। सब्सक्राइब नहीं किए हैं, देख तो लेते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते, तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा चैनल को, ठीक है। ऐसे ही कंटिन्यू वीडियो आते ही रहेंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye.